हलो एवरबन तो आज के जूट में हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स की प्रीमियम हैस्बैक अल्टोज के बारे में तो आज यह से कि आपसे को पता है होगा कि अल्टोज को लॉंच वे इंडिया के अंदर लगभी चार साल होने को आने है लेकिन अभी तक इसके अंदर कोई भी बड़ा अपडेट या फिर बड़ा फैसलिप नहीं आया है तो अब यहां पर आप देख सकते हैं टाटा अल्टोज फैसलिप के कुछ रेंडर डिजाइन तो बहुत टाटा मोटर्स को अल्टोज को एक मिटड़ फैसलिप देने की जुरूरत है क्योंकि इंडिया के अंदर लॉंच वे कापी टाइम होच चुका और इस सेग्मेट के अंदर कंपेटिशन भी कापी ज़्यादा बढ़ चुका है पैसे तो हर सेग्मेट के अंदर इंडिया के अंदर कंपेटिशन कापी ज़्यादा बढ़ चुका हो और सबी कंपनी जो अपने मोटल्स को अपडेट करें चाहिए वो फीचर्स हो डीजेइन हो लुक्स हो इसकी शैप्टी हो या फिर बीड कॉलिटी हो तो इसकी के अंदर हम आपके लिए लेकर आएं टाटा अल्टोज के फैसलिट का एक कुछ रेंट डिजेइन जिसके नए डिजेइन के हैडलेंप देखने को मिल जाएंगे नहीं LED DRL नहीं डिजेइन की टाटा मोटल्स की सिखने से प्रंट ग्रिल और नहीं रियर डिजेइ में खबरे आ रहे हैं कि टाटा मोटल्स जो हो नेक्स्ट इयर यान की दोचाथ 25 तक जो अल्टोज का एक फैसलिट लूंज कर सकती है साथ से आथ आप में कमेंड बोक्स में कमेंड करके जुरूब बताए कि जो रेंडर डिजेइन हमने आपको दिखे है उसका जो लूक है वो आपको कैसा लगा और देखते हैं जब टाटा अल्टोज का फैसलिट आता है तो इसी लूक को जो अबड़ेट किया जाता है या भ है जो आता है ।